उसके बाद आपको यह देखना है, पहला कोशन आपके सामने आ चुका है, ध्यान से देख लिजीगा, यह कोशन मोस्ट इंपोर्टेंट है, जैसे मैं आपको बता रहूँ, ऐसा ही कोशन आपके पेपर बनेगा, ठीक है, आप सभी लोग ध्यान से देख लेंगे, अब देखो आप जैनते हैं, CPU क्या होती है, मैमोरी क्या है, CPU क्या होता है, मैमोरी क्या होती है, इनकी परिवास आपको देखने पड़ेगी, क्योंकि आपको इंट्रड़क्शन आपको बेसिक पूछा जाता है, कम्प्यूटर के बारे में, कि कम्प्यूटर अप्लिकेशन क्या है, यह स इस तरीके से कोशन बनते हैं यह सब लोग आप जानते हैं कि computer क्या होता है उनके घْटक किया होते है completely प्याद करेंगे कंप्यूटर के यह आप याद करेंगे दूसरा हैordu When the company 003ry लोगते हैं उस उप्योग के बारे में क्वार्फय करेंग आप जानते हैं hardware क्या होता है software क्या होता है software जिसे छूँ नहीं सकते है hardware जिसे छूँ सकते है ठीक है ना वहीं हम छूँके sports कर सकते है वह चीज़ में देखना होता है अब एक होता है डिस्क जिसे बोलते है डिस्क operating system जिसे हम DOS बोलते है DOS most important है आप इसको एक बार पढ़के जाएगा इसके कार क्या होता है बिंडो तो आप जानते होंगे बिंडो 10 हो गया बिंडो XP हो गया बिंडो 7 हो गया बिंडो 8 हो गया बिंडो 9 हो गया यह चीज़ो प्रोग्राम को हमारा PC में जो रन कराते हैं, वो बिंडों कहलाता है, थीक है वह बात करो संक्या प्रांदी क्या हो देखर दीहां, कि द्जरत है, द्यएंस क्या होता है, दूसरा है यह होता है, चार बता है, यह हा पर है, this कैसा मैं दender मेंट development system बोलते है database management system क्या है आप देखेंगे ओद्धेस और कार्यों के बारे में 2022 में आने वाली question है जो most important आप ध्यान से देख लेना दूसरा है data यह होता है data कह सकते है data संसाधन क्या होता है जिसे data processing बोलते हैं वो क्या है आप इसको याद करेंगे most important है, ये भी question आपके exam के लिए है, ठीक है, और इसके बाद में MS Word तो जानते होंगे, MS Word में जो हम आप टैपिंग बगारा करते हैं, उसमें डाकून बनाने के और पेंटिंग करने की बिधी क्या होती है, उसके कार बताईए, तो MS Word से ही हम सारा कुछ पेंट करते हैं, आपने और output जो होता है, वहीं देखेंगे, ठीक है, यूनिट के बारे में, उसके बाद computer का विकास चरण ये most important है, ये कई बार university में पूछा जा चुका है, अभी जो हाली में जो कह सकते हैं, रामनोहर लोई यूनिवस्टी का पेपर हुआ था, computer का उसका पूरा question मनला था, computer का वि और सभी लोगों से कहना चाहेंगे कि paper को, जैसे ही आपका paper होता है, 7037327838, और इस पर आप हमें to learn WhatsApp message कर देंगे, और इस पर आप हमें send करेंगे, ठीक है, यहां बोला गया है कि virus संकमण क्या है, virus संकमण होता कि आप इसको देखेंगे, ठीक है, और virus संकमण को देखने के साथ में हम यह देखेंगे कि data और information में अंतर क्या होता है, data और information में अंतर क्या होता है, दोनों में अंतर देख लेना है, और सब संसादन और करियाओं का कार्य बता देना है, ठीक है, यह आप देखेंगे, और यहां कहना है, local area network क्या होता है, जिसे हम LAW बोलते हैं, और WAN, जिसे हम कह सकते हैं विड एरिया नेटवर्क बोलते हैं तो इन दोनों के गुणदोसों के बारे में आपसे पूछ लेता है ये थे 2022 में आने वाले कोशन इसके अलाव आपको कुछ और नहीं पढ़ना है ये most important question है 2020 में आने वाले कोशन ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करना है कोई दिखके दे तो comment section में आप पूछ लेना और paper होते ही मुझे whatsapp number पर आप तुरंत pdf बना कर ये फिर photo case कर मुझे बेजेंगे ताकि मैं उसको आपको review करके बता सको जो question मैंने दिये है बही paper में आता है इस बात को याद रखना तो paper hacker को अभी subscribe कर देंगे bell icon को press कर देंगे thank you for watching this video bye bye दोस्तो